जो आप अभी खुबसूरत मंदिर देख रहे हैं इसे रामेश्वर्व बाग कहते हैं जो गया जिले के पंचांगपूर से एक किलोमेटर और टिकारी से लगबग 6 किलोमेटर पर इस्तित है ये पंचांगपूर से जो कुर्था रास्ता जाती है या पंचांगपूर से जो ट स्थित मंदिर है इस महर को टिकारी राज साथ आना की महराणी रामेस्वर कुमर्क उर्फ डूलहिन साहिवा के द्वारा बनवाया गया था रामेस्वर बांदिर और मंदर के इसके आसपास के बाग बगीचे का छेत पर उस जवाने में सेक्रों भीगव में फ्याला वाता ति गया जिला के सेवतर स्टेट में रामेस्वर कुमर उर्फ दूलिन साहिवा के साथ हुई थी महराजा रन कुमर की मिर्थू के बाद यहां की महरानी रामेस्वर कुमर बन गई थी और यह मंदिर का निर्मान करवाया और इसका बगल में एक महल का निर्मान करवाया जिससे रामेश्वर बाग करते हैं और इसे रामेश्वर बगीचा क्योंकि देख सकते हैं यहां पर तलाव बनाया गया था और बीच में उस जमाने का फुवारा बनाया गया था और यह मंदिर का परिसर काफी अच्छा नेक्स्ट वीडियो में मैं उनका महल दिखाऊंगा यह उनके द्वार बनाया गया एक मंदिर है जिससे रामेश्वर बगीचा का जाता है और उनके इसी के बगल में जस्ट रामेश्वर महल है देख सकते हैं इसमें जनेस्ट की प्रतिमा थी और देखी काफी खंडर हो चुक मैं उनसे प्रात्ना करता हूं कि यहां आए और बीच बीच में साप सुत्रा करवाएं और फूल फूल पोधा रोपन करवाएं मैं उनका भारी रहूंगा अगर जो भी इस छेटर के मुकिया या विधायक हो किरिपया इस मंदिर पर धियान देखी मुझे इस मंदिर में एक खंधर क्यूं बंता जा रहा है लग इसका रख रखायो क्यों हो पा रहा है उन्होंने कहा कि यहां बहुत कम लोग आते हैं तो मैंने पूछा की विधायका कि आह오 की आते India कुछ फंड मिलता है कि ने मिलता है तो बोले कि बहुत कम आता है या पहुत-कुछ कम होता है इसलिए यह सब नहीं होता तो मैं रिक्विस करना चाहता हूं लोकल विधायक से कि आप आएं बीच बीच में और यह प्राचीन ध्रोवर है प्राचीन मंदिर है तो आप इसकी रख रखाव करें और इसका मेंटनेस करवाएं ताकि यह ध्रोवर बचा सके आप रहने वाले का है वेला थानक रहने वाले हैं वेला थानक रहने वाले हैं जिसी मंदिर में रहते हैं अच्छा और इसकी बातों के दोरान एक बात की और जनकारी मिली कि पंचांगपूर का जो रामेश्वर बाग या महल और रामेश्वर बगीचा यह मंदिर परिसर है और जो टिकारी का मुख मंदिर है जिसे गोपाल सरन का मंदिर महल बोला जाता है यह तीनों आपस में लि गुफा बने बनी वी थी जिसमें महलाएं वहां की उस गुफा के अंदर से आती थी एक गुफा छे क्लुम्टर की थी अभी ओ लूप्त हो चुका है तो मैं नेक्स्ट वीडियो में देखाऊंगा वो रामेश्वर महल यहां तो मैं वीडियो में देखाऊंगे तो पानी कि यह परवेश दुआर पहले यह मंदि सेक्रो बिघाम में फैला हुआ करता था और सारुतर फूल बगीचार हुआ करता था और सारत चरतर बौंडरी हुआ करता था इसी कि जस्ट बगन महल है और यह उसके उस महल के परिसर में ही यह बहार मंदिल बना हुआ था और पुवाने चमाना का इसमें तलाव मंदिल के आगे तलाव था जो कि टो से किरा हुआ था और बीच में फूरा टाइप की जहर्णा बना हुआ था ज़ना देख सकते हैं आप देखिए ज़र्णा देख रहे हैं अ यह फोड़ा उट न था और पूरा वह ऑफ पूरा वह पूरा लगा है है, और यह बड़ा बढ़ा सिर्या लगा couldn't it is… और इसी से सो मीocado यह फिर दो सो मीटर में लगबग रामेश्वर महल है जो मैं नेक्स्ट वीडियो में देखाने वाला हूं तो अभी चलते हैं काफी समय हो चुका है यह हमारी बाइक रखी भी है तो चलती है गोता है कब से कहां करें तुम्हारा नो नी यहां दिली आते हो तुम घुमने अधिकारी में अच्छा अच्छा अब है चुड़ गया था बाइक में मंदिर पर ही तो मैं लाने गया था वह मंदिर देखे सकते हैं कितना भवी है अच्छा है रोड गया टूकूर्था या फिर पंचानगपूर टूकूर्था अच्छा बाइक प्राप्षा टूक्षा या या रहां प्राप्णाप।